हेलो दोस्तों वेलकम बैक टू मैं निव वीडियो तो दोस्तों मार्केट में जब करेक्शन होता है तब आपको सभी के सभी स्टॉक में प्राइज कम मिलते हुए इन्वेस्ट नहीं करना है आपको कुछ ऐसा स्टॉक देखने को मिलेगा जिसका सेल्स अच्छा है फंडेमें अच्छा है फिर भी जो मार्केट का इंटर्नल इशू है इसके लिए स्टॉक का प्राइज नीचे गिरते जा रहा है तो चले देखता है क्या है वो स्टॉक तो वीडियो को पूरा देखता रहे चले स्टार्ट करता है तो सबसे पहले हम देखेंगे कमपनी का कुछ फंडम फाइब रुपीज स्टॉक का रोसी है तू वान परसेंट आरोई है 16 परसेंट बहुत अच्छा है और फेस बैलू है टेन रुपीज प्रोमोटर होल्डिंग 31 परसेंट उसकी बाद स्टॉक की उपार डेप्ट है 19119 करोर का और स्टॉक का नेट प्रोफिट एन्वाली है 45 का और इसका जो टोटल नेट प्रोफिट है वह 6 to 7 करोर का स्टॉक का रिजर्व्स है 3017 करोर का डेप्ट परी कमपनी है फुली उसकी बाद स्टॉक का करेंट एसस देखोगे तो 2666 करोर का और स्टॉक का वन यार का रिटान 131 परसेंट का तिरी यार का रिटान है 83 कमपनी का जो कॉर्टली रेजल्स अच्छा आने का संभवना है गुट कॉर्टली रेजल्स एक्सपेट करता है मर्केट और कमपनी का जो कमपनी ने हेल्दी डवीडन पे आड करता है 28% का और यहाँ पे कमपनी जो इसका ग्रोथ भी बहुत 10 साल से 70% 17% इंक्रीज हुआ है उसकी बाद यहाँ पे कंपनी का कौन्स है यह जो 9.53 टाइमस बुग बैलू से नीचे टेट के देन हम देखेंगे कंपनी का प्रॉफिट एंड लॉड तो कंपनी का सेल्स यहाँ पे लगातार इंक्रिस होते जा रहा है यहाँ जो मार्च 2019 में 3366 का था उसकी बाद 3566 देन 418 और इसका टोटाल 5186 तो सेल्स काफी इंक्रिस होते जा रहा है और कंपनी का बीजनेस और भी ग्रो करने एक्सपेंस भी ठीक ठाक कर रहा है और इसका ऑपरेटिंग प्रॉफिट मर्जन है 17 परसेंट यह भी इंक्रिस होते जा रहा है यह भी बहुत अच्छा है उसकी प्रोमोटर होलिंग ठीक ठाक है प्रोमोटर का 50% से नीचे मेरा हिसाब से 50% से ऊपर होना चाहिए तो अच्छा होता है लेकिन यहां पर एफिक ठाक है तो शेर होल्डिंग प्रेटन भी अच्छा है और यहां पर लाज्ट ट्रेडिंग सेशन में यानि कि फ्राइडे को स् फाइब डिर में स्टॉक में जो गिरवध होते यह स्टॉकंव का सब कुछ अच्ण चल रहा है फिर भी जो मार्केट मार्केट के एकोडिंग स्टॉक में भी करेक्शन हो रहा है तो यह इंटर्नल इशू है स्टॉक में जो जब तेजी आएगा तब आप पकर नहीं पाओगे गाईस ऐसा रोकेट की तरह भागेगा क्यूंकि स्टॉक का सब कुछ बहुत अच्छा है और यहाँ पे फाइब यार का रीटन अब देख सकतो 502 परसेंट का वन यार का रीटन 133 और इसका मैक्सिमाम रीटन है 1780 परसेंट और इसका चार्ट पैटन भी बहुत अच्छा है फंडमेंटल स्टॉंग है मेटिकाप कमपणी है आई टी सेक्टोर से बिलोंग करता है बहुत अच्छ चल जाए तो स्टॉक का नाम है परशिस्टेंस सिस्टेम लिमिटेड उसकी बाद हम स्टॉक का टेक्निकल चार्ट पैटन एनलाईसिस करेंगे और आपको बताएंगे क चौक काफी उपर चला गया था उसकी बाद करेक्शन होके यह 3858 लेवल में पहुच गया यहाँ पे 5000 से भी 5000 के आसपाथ स्टॉक पहुच गया था तो यहाँ पे आप गौर करोगे तो आप देख सकते हो इस लेवल पे स्टॉक ने सपोट फेस किया दिन यहाँ पे जो यहाँ पे लेवल है यहाँ पे यहाँ पे तो यह बहुत ही स्टॉंग सपोट लेवल है यहाँ से जो हिट करके मार्केट उपर गया बहुत बार यहाँ आप देख सकते हो यहाँ पे मार्केट ब्रेक आउट किया था फिर यहाँ पे सपोट लेवल फेस करके फिर उपर गया फिर य नीचे यह भी एक सपोर्ट लेबल है यहां पर 3500 रुपेस के आसपास और अगर यहां से स्टॉक उपर जाना शुरू करे तो स्टॉक बहुत रॉकेट के तरफ दोड़ेगा तो गाइस अगर आप यहां पर बाई करना चाहते हो तो आपका हमेशा टार्गेट लॉंग टरम के के लिए हो तो आप जब इस लेबल तक पहुचेगा ट्रेडिंग के लिए तो आप सेल कर सकते हो लेकिन आपको लॉंग टरम के लिए ऐसा स्टॉक में इंबेस्ट करना ठीक होता है तो दोस्तों आज का वीडियो इतना था कि यह वीडियो जब एजुकेशनल परपस के करना झाल क सकते हो